तुमने बताया क्यों नहीं कि तुम वेले वाले नहीं हो? तुमने पूछा ही नहीं? पूछती भी तो तुमने नहीं बताना था नहीं बताता मैं पैसो को देखकर बात ये है, तकबूर की वज़े से बहुत कुछ खो देते हैं लोग जिन्देगी में बहुत कुछ है सीखने को छोटी मैडम क्या मेरी गाड़ी की जाभी मिलेगी मुझे? हाँ गाड़ी कहा है मेरी? लिये गए पैसो को हलाल करने के लिए उसको अच्छी जगा पर पार्क किया था लेकिन अब जगा याद नहीं और वैसे भी हमारे हुनर की कदर पैसो से पूरी नहीं होती हलो बहुत अच्छा रहा एक हिस्सा भी बाकी है देखते हैं तुमने क्या किया? होटल मैनेजर से बात की? शुक्रिया मेरे प्यारे कजन ठीक है मुझे लोकेशन भिश्दो मैं भी आता हूँ चलो ठीक है खुदा आफिस जरा सुनिये का आप अपना फोन भूल गई थी हाई बहुत शुक्री आपका आज तो आपके लिए मुसीबात ही बन गई मैं अरे बिल्कुल नहीं मैं काफी दबाव में था यहां पर आने तक एक कॉफी का वकव अच्छा रहा क्या मतलब तुम्हारे खयाल से किस्मत है यह तुम्हारी पता नहीं है क्या यह तो मुझे नहीं पता सही का इंसान को अपनी किस्मत खोदी बनानी चाहिए यानि मैं खुद को यह मौका दे रही हूँ हाँ थोड़ी से उलाच चाहती हूँ मैं लेकिन अपने पेशे को बहुत अकलमंदी से चुना है मैंने ओ तो तुम उसकी बात कर रही हो तुम्हें क्या लगा मुझे कुछ भी नहीं लगा अच्छा दुखी मत हो चहल कदमी करें हाँ चहल कदमी ठीक रहेगी हम एक साथ है तुम्हें ठीक तो लग रहा है ना हाँ सही है मेरा रास्ता वैसे भी यहां से अलग हो जाएगा ठीक है अच्छा वो तुम्हें किसी का फोन आया था जिसमें मेरी जान लिखा हुआ था मेरी बेहन को फिकर हो रही होगी मेरी हाँ शायद फ़नी बात करती मैंने हाँ मेरा मतलब फ़नी है तुमने अचानक से इस तरह मैं कहा तो मेरी जहन में बकरी आ गई ठीक है थोड़ी फुजूल बात है थोड़ी नहीं ज्याद आई है वैसे तुम किस स्कूल में पढ़ती हो क्या क्या ये सवाल ऐसा नहीं लग रहा जैसे कि तुम कौन सी क्लास में हो अच्छा ऐसी बात है यहनि तुम्हें ऐसे सवालात पसंद नहीं है अच्छा तो बेटा तुम किस जमाद में पहुँच गई हो पाच्वी तुम अभी पहली जमाद में नहीं थे उजाल बॉज इस्तंबूल स्कॉलर्शिप पर पढ़ी हूँ तो मेरी एक मजबूत नकीब है वजीफे पर पढ़ना बहुत मुश्किल है बिल्कुर मैं भी इस्तंबूल से ग्राजवेट हो अच्छा मतलब अगर मैं अपना नाम भी लिखवा थी तो हमें की ग्लास में होते वा भई स्कॉलर्शिप मिलने के बाद फैसला बदल लिया मैंने शायद हमारी इंटर्शिप एक साथ हो क्यों नहीं क्या कहा जाता है उस वक्त जब दो इंसानों को कुदरत एक साथ मिला दे उसके बाद उनका एक साथ रहना उनहीं पर मुनसर है ठीक हा न मैंने लेकिन ये मैं बिल्कुल नहीं कह रहा कहीं पढ़ाता मैंने समझ गई मैं तो ठीक है फिर मुलाकात होगी जिहां ज़रूर फिर मुलाकात होगी ज़रूर नहीं कहाँ झाल झाल